ओडिशा के बालासोर में हुए भीषण रेल हादसे को लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को एक रिव्यू मीटिंग की। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पीएम मोदी ने ट्रेन हादसे से पैदा हुए हालात की समीक्षा के लिए अधिकारियों संग बैठक की। हादसे में 288 से ज्यादा लोगों की मौत हुई है, जबकि 1000 से ज्यादा यात्री जख्मी हुए हैं। यह हादसा भारत में अब तक के सबसे बड़े भीषण हादसों में से एक है। इस ट्रेन हादसे में Bengaluru Howrah superfast express, Shalimar Chennai Coromandel express और एक मालगाड़ी शामिल थी। इस बीच कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पूर्व रेल मंत्री पवन बंसल ने इस हादसे पर कई बड़े और गंभीर सवाल उठाए हैं।
बहुत ही दर्दनाक ये घटना हुई है कि 3 गाड़ियों का एक्सीडेंट हो जाना, उसमें जो अभी तक फिगर्स मिले हैं खबरों के अनुसार वो 238 हैं और मैं सुन रहा था कि उसके बाद और भी कुछ लाशें निकाली जा रही हैं और तकरीबन 900 लोग कहते हैं जो जख्मी हो गए हैं इतनी बड़ी तादाद में। शायद इतना भयंकर, इतना दर्दनाक हादसा बहुत लंबे समय से कभी नहीं सुनने को हुआ और इसके लिए हम सभी अपनी संवेदना जो मृतकों के परिजन हैं उनको संवेदना पेश करते हैं और दूसरों के लिए उनकी जल्दी वो ठीक हो जाएं उनके लिए कामना करते हैं। और मैं ये समझता हूं कि सरकार को एकदम इसके लिए जितना मुआवजा दिया है, मुआवजा शायद उससे ज्यादा दे देना चाहिए।
वहीं दूसरी बात यह भी है कि आज रेलवे का सिस्टम इतना विकसित है कि अगर रेलवे ट्रैक पर कोई हादसा हुआ है तो तुरंत स्टेशन पर मौजूद डिस्प्ले में स्टेशन मास्टर सहित अन्य अधिकारी कर्मचारी को इसकी जानकारी पता लगती है। ट्रैक पर अगर कोई जानवर भी आता है तो इसकी जानकारी मिलती है। फिर जब किसी ट्रेन के डिब्बे पटरी से उतरे हैं तो इसकी जानकारी क्यों नहीं मिली? रेलवे को इस मामले में उच्च स्तरीय जांच बैठानी चाहिए। इस बीच रेलवे ने ओडिशा में हुए भीषण ट्रेन हादसे की उच्च स्तरीय जांच शुरू भी कर दी है, जिसकी अध्यक्षता दक्षिण पूर्वी सर्किल के रेलवे सुरक्षा आयुक्त करेंगे। रेलवे सुरक्षा आयुक्त सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के अधीन काम करता है और इस प्रकार के सभी हादसों की जांच करता है। वहीं पूर्व रेल मंत्री रहे लालू प्रसाद यादव ने भी सरकार पर लापरवाही का आरोप लगाया।
कोरमंडल ट्रेन बहुत फास्ट ट्रेन है, चेन्नई के लिए चेन्नई जाती है मद्रास में, उस पर हम भी यात्रा किए हुए हैं। किस तरह से इन लोगों ने लापरवाही बरता, सावधानी नहीं बरता और इतना बड़ा संख्या में कैजुअलिटी हो गई है। जो खबर है लगभग 800 लोगों की मृत्यु हुई है, बेसी भी होने की काफ़ी संभावना है। इसकी उच्च स्तरीय जांच कराया जाए और पूरा जो दोषी लोग हैं इसमें जिसकी संलिप्तता है उस पर कार्रवाई करना चाहिए और मृतकों के आश्रितों को 10-10 लाख रुपया का मुआवजा और घायलों को 5-5 लाख रुपया मुआवजा दिया जाए।
कुल मिलाकर के दोनों ही रेल मंत्रियों के बयानों को अगर बारीकी से समझा जाए तो उनका इशारा साफ है कि यह हादसा लापरवाही के कारण हुआ है और यही कारण है कि दोनों ने ही सरकार की कार्यशैली और रेलवे की कार्यशैली पर सवाल उठाए हैं, क्योंकि सरकार की ओर से यही दावा किया जाता है कि उन्होंने रेलवे में काफी कुछ सुधार किया है जिससे हादसों को रोका जा सके। लेकिन इस हादसे ने सरकार के उस दावे की कलई खोलकर रख दी है, क्योंकि इस हादसे में लापरवाही साफ तौर पर नजर आ रही, लेकिन ये लापरवाही किसकी थी ये जांच के बाद ही पता चल पाएगा। Video desk, Amar Ujala.com।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले।
Amar Ujala कर चले।